अगर आपकी Spine सर्जरी होने वाली है या आपको Spine सर्जरी बताई गई है तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि उसमें lumbar decompression का रोल रहेगा। आइए समझेंगे इस वीडियो में कि lumbar decompression एग्जैक्टली क्या सर्जरी होती है, क्या इसमें किया जाता है, किस टेक्निक से कर सकते हैं और उसके बाद क्या प्रिकॉशंस होती है, जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार, मेरा नाम है Dr. Rakesh Dhake, मैं एक Spine surgeon के तौर पे Mumbai में काम कर रहा हूं। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि lumbar decompression सर्जरी में एग्जैक्टली क्या किया जाता है। अब ये समझने के लिए हमको पहले ये जानना होगा कि इसको कब करते हैं। तो lumbar decompression सर्जरी तब की जाती है जब कमर में नस दब जाती है, जो स्पाइनल नर्व्स होती है हमारी, जहाँ से स्पाइनल कॉर्ड खत्म होती है उसके नीचे जो स्पाइनल नर्व्स होती है जो Spine से निकलती है, वो जब दब जाती है तो हम करते हैं lumbar decompression surgery maximum cases में। जब स्टेनोसिस होता है तो अब स्टेनोसिस का मतलब हम समझेंगे इसमें। अब देखो, lumbar decompression क्यों करना पड़ता है कि जो नस आ रही है कमर से उसके ऊपर दबाव रहता है, तो ये दबाव क्यों बनता है? अगर आप स्पाइनल एनाटॉमी को देखें तो Spine में जो डिस्क होती है वो डिस्क आगे से, मतलब एंटीरियरली जो जॉइंट्स होते हैं Spine में वो साइड से, और जो लिगामेंट होता है पीछे मनकों को जोड़ने के लिए जिसको लिगामेंटम फ्लेवम कहते हैं, तो लिगामेंटम फ्लेवम पीछे से, डिस्क आगे से और दोनों जॉइंट साइड से, ये उम्र के हिसाब से, घर्षण की वजह से, वेयर एंड टेयर की वजह से साइज में बढ़ने के कारण नस को दबा देते हैं। ये सारे चारों कंपोनेंट्स मिल के स्टेनोसिस क्रिएट करते हैं या दबाव क्रिएट करते हैं। बहुत केसेस में खाली डिस्क इतनी ज़्यादा बाहर निकल जाती है कि वो डिस्क अकेली ही काफ़ी दबाव क्रिएट कर सकती है, तो इन केसेस में हम जनरली discectomy करते हैं। lumbar decompression अब तब करते हैं कि लिगामेंटम फ्लेवम, डिस्क, फैसेट सब मिला के जब कनाल को दबाते हैं तो lumbar decompression सर्जरी की जाती है। तो इसमें हम क्या करते हैं कि जो पीछे से लिगामेंटम फ्लेवम दबा रहा है, जो साइड से जॉइंट दबा रहे हैं, आगे से डिस्क दबा रहे हैं, ये सारे चीज़ों को हम थोड़ा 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 निकाल के स्पाइनल नर्व्स के लिए वहाँ पर जगह क्रिएट करते हैं ताकि जो नस दबी हुई है वो खुल जाए और जो कमर से नीचे पैर में दर्द जा रहा है वो कम हो। ये पेशेंट्स जनरली वो होते हैं जिनको खड़ा रहने के बाद, चलने के बाद बैठना पड़ता है, क्योंकि कमर से नीचे जो पैरों में दर्द जाता है, जो खिंचाव महसूस होता है, झुंझुनी महसूस होती है, उनके कारण इनको बैठना पड़ता है। अगर ये आगे झुकते हैं तो इनको अच्छा लगता है, अगर सीधा खड़े रहते हैं पेन चालू हो जाता है, दर्द चालू हो जाता है, तो बैठना पड़ता है ये लोगों को। तो अगर इनकी नस हम फ्री करते हैं, डीकम्प्रेशन करते हैं, तो ये पेन चला जाता है कमर से लेके पैर तक। ये हम तभी करते हैं जब मेडिसिन और फिजियोथेरेपी से मरीज को हेल्प नहीं हो रही है, उनका पेन बरकरार है, तो हम lumbar decompression सर्जरी सजेस्ट करते हैं। अब ये सर्जरी दो तीन तरीके से की जाती है। एक है ट्रेडिशनल जो ओपन सर्जरी होती थी, दूसरी है मिनिमली इन्वेजिव या ट्यूबुलर डीकम्प्रेशन सर्जरी, तीसरी होती है एंडोस्कोपिक डीकम्प्रेशन सर्जरी। अब कौन सी सर्जरी आपके लिए सही है ये तो हर पेशेंट के ऊपर डिपेंड करता है, स्कैन्स के ऊपर डिपेंड करता है।
तो मैं कहूँगा कि आप प्री ऑक्यूपाइड माइंड से ना जाए कि मेरे को ये सर्जरी करानी है, बट क्या आपके लिए वो सही है, ये आपको आपके डॉक्टर के साथ डिस्कस करके फिर वो डिसीजन लेना होगा। तो ये जनरली तीन तरीके के टाइप्स होते हैं जिससे ये सर्जरी की जाती है। अब सर्जरी के बाद जनरली हम पेशेंट्स को सेम डे या नेक्स्ट डे खड़ा करके चलाते हैं और तीन या चार दिन में पेशेंट जनरली घर पे जाते हैं एंटीबायोटिक्स, फिजियोथेरेपी सब करने के बाद। चौदह दिन में इनके टाके निकलते हैं। अगर टाका निकालने वाला है, जनरली पिघलने वाले टाके होते हैं, तो चौदह दिन के बाद जनरली ये एक्सरसाइज की मदद से अपनी रूटीन पे धीरे धीरे रिज्यूम करते हैं। लंबर डीकम्प्रेशन सर्जरी के बाद जो कॉमन प्रिकॉशंस हम सब के लिए है कि कमर को झुकना नहीं है, भारी वज़न उठाते वक्त कमर को बेंड नहीं करना है, ये सारे प्रिकॉशंस ये पेशेंट्स के लिए कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं ताकि डिस्क बाहर ना आए वो लेवल की या ऊपर के लेवल की और इनका पेन बढ़े ना। तो फिजियोथेरेपी के माध्यम से सर्जरी के बाद कुछ हफ्तों में या महीनों में patient back to routine join कर सकते हैं। ये हो गया in short lumbar decompression surgery के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। फिर भी अगर आपको कुछ डाउट्स है सर्जरी के बारे में या लंबर स्पाइन या कोई भी स्पाइन के बारे में, तो आप ज़रूर नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। हम कोशिश करेंगे कि हम आपको उनका जवाब दें, पर प्लीज़ ऑल्सो अंडरस्टैंड कि जैसे टाइम मिलेगा तभी हम रिप्लाई कर सकते हैं आपके मैसेजेस को, तो प्लीज़ थोड़ा पेशेंस रखें। Thank you so much.